हेलो एवरिवान मैं हूँ धरम शाला में यहां पे मैं रुकी हूँ एशिया हेल्थ आन इस्पा रजॉर्ट में इसमें क्या-क्या कॉंप्लिमेंटरी सर्विसेज मिली क्या-क्या इसका टेरिफ है वो मैं सब आपको बताऊंगी एंड ओफ दे वीडियो में अभी सीजन चौल आपको अपना होटर का रूम टॉर देती हूं जैसे हम रूम में एंटा करते हैं एक अलमिरा दे रखी है काफी बड़ी अलमिरा है स्लाइड डोस लगे हुए है यह लगेज रखने के लिए है जैसा कि आप देख सकते हैं लगेज में हमने काफी लिए आया है और यहां पे इनकी एक complimentary services दो दे रहे है water bottle, coffee, sachet and kettle and नीचे एक drawer दे रखी एक drawer काफी बड़ी है और इधर दे रखा है और उन्हें फ्रेस and just opposite दे रखी है एक मिरर, dressing आप टेबल की तरह, dressing area की तरह आप यूज कर सकते हैं और यह रहा हमारा वाश्रूम यह वाश्रूम हमारा start हो रहा है यहां से वाश्रूम as it is four star hotel तो वाश्रूम काफी छोटा है and मुझे hygiene level भी काफी कम लगा as it is tourist place might be इसका reason यह हो सकता है इसमें separate दे रखा है bathing area and इन्होंने दे रखे है conditioner, shampoo and shaving kit जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे वैसे हमें एक king size का bed दे रखा है bed के किनारे of course एक phone दे रखा है जिससे कि आप connect कर सके reception housekeeping and bed के just बगा दोनों side में side stools दे रखे हुए है and यह हमारा coffee table दे रखी हुई है coffee table के just सामने एक tv दे रखा है, tv का size अबकॉस छोटा है as it is 4 star and जो हमने hotel दे रखा है यह forest के just सामने वाला room है and best part बस room का है जो कि हमने लिया है 4 occupancy का तो जो double bed हमें मिले हैं वो हमें two sets में मिले हैं एक इधर भी मिल रखा है और एक इधर भी मिल रखा है आईए मैं आपको एक पूरा look देती हूँ room tour hello so यहां से हमारी balcony स्टार्ट होती है balcony काफी massive दे रखी है साथ में coffee table and chair दे रखी है मैं आपको एक balcony का look देती हूँ and हम balcony के just हमारे सामने hotel की parking भी है यह देखे काफी massive balcony है and यहां से view बहुत सुन्दर है balcony का so अब हम बात करते हैं इस room की tariff की इस April का season है बट पूरा rush हो रखा है आप अगर पहले से booking करा के आएंगे तो वह convenient होगा अगर आप पहले से booking नहीं करा के आएंगे तो weekend में और weekdays as well बहुत में आपको rush काफी मिल रहा है हम आयते हैं यहां पे Saturdays को जो की पूरा fully occupied था हर जगे तो यहां का जो tariff है वो है 15,000 plus taxes जिसमें की breakfast include नहीं है usually breakfast include करके देते हैं बट इस 15,000 breakfast include नहीं है उसकी लिए आपको extra money pay करना पड़ेगा और इसमें complimentary services जो हमें मिल रखी है वो obviously water bottle and coffee session की मिली है अगर आपको इससे related कोई भी question पूछने है तो you can ask me in comment section till then स्वस्त रहिये मस रहिये बबाए